Hello student, welcome to FriendsPreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए रोजाना एजुकेशनल वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास फिफ्थ की English की बुक से एक स्टोरी जिसका टाइटल, टाइटल है GulliversTravels, यानी कि इसमें गुलिवर की जो ट्रैवल की है, उसने जर्नी करी है, उसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है बच्चों, बहुत मजा आने वाला है, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखना, ठीक है। और पहली बार वीडियो को देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो फटाफट, FriendsPreparation, और साथ के साथ बेल आइकन और प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों में से शेयर भी जरूर करना भाई, ताकि आपके फ्रेंड को भी पता लग सके ये स्टोरी में है क्या, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। तो जब ये स्टोरी स्टार्ट होती है बच्चों, तो स्टोरी के बारे में कुछ इंट्रोडक्शन दे रखा है आपको कि एक्चुअल में स्टोरी है क्या। तो पहले इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं भाई, स्टोरी में है क्या। When a person tells the story of his life in his own words, it is called as autobiography. अगर कोई पर्सन अपनी स्टोरी, अपने बारे में अपनी स्टोरी खुद से बताता है तो बच्चों उसे बोला जाता है ऑटोबायोग्राफी, ठीक है। अगर कोई और, कोई और पर्सन, ठीक है, किसी और पर्सन की स्टोरी बताएगा तो उसे बोला जाता है बायोग्राफी। देखो ऑटोबायोग्राफी का मतलब ये है बच्चों कि जैसे मान लो आप अपनी कहानी लिखने लग जाओ, ठीक है, और फिर मैं आपकी कहानी पढ़ूं तो वो तो ऑटोबायोग्राफी हो गई। अगर आपकी कहानी आपके बारे में मैं लिखूं कहानी तो ये बायोग्राफी होती है। ऑटो मीन्स जो खुद से लिखी जाती है और बायोग्राफी मीन्स होती है जो दूसरों के द्वारा लिखी जाती है, ठीक है। तो मीनिंग क्लियर हो गई होगी, ऑटोबायोग्राफी की मीनिंग क्या है और बायोग्राफी की मीनिंग क्या है। तो इसमें जो गुलिवर है, गुलिवर एक सोल्जर है बच्चों। Gulliver a soldier was once caught in the land of Giant. एक गुलिवर एक सोल्जर है बच्चों जो कि एक दानवों के लैंड में पकड़ा गया था। This is how he describe his experience. और ये जो गुलिवर है वो डिस्क्राइब करता है कि उसके साथ क्या हुआ था, यानी कि वो राक्षसों के, दानवों की एक जगह थी जहां उसे, उसे पकड़ लिया गया था, और जब उसे पकड़ लिया गया था उसके साथ क्या-क्या हुआ था उसी के बारे में स्टोरी है। It means Gulliver describe his own happening with you, यानी कि वो अपने साथ जो भी उसके साथ हुआ था, क्या-क्या हुआ था उसके साथ, उसे वो एक स्टोरी के फॉर्म में आपको डिस्क्राइब कर रहा है जो उसके साथ एक्सपीरियंस हुआ था, ठीक है। चलो पढ़ते हैं। On the 16 June 1730 we discovered land. जो गुलिवर है वो बता रहा है कि भाई ये जो बात है कब की है, 16 जून 1730, भी आप सोच रहे हो सर अभी तो 2020 है, यानी कि 2020 ईयर है अभी, लेकिन ये जो स्टोरी है बच्चों 1730 की है, तो अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हो 300 ईयर बैक, 290 ईयर एग्जैक्टली होता है वैसे तो, 290 ईयर बैक पीछे की ये स्टोरी है। और इस स्टोरी में गुलीवर अपने एक्सपीरियंस बता रहा है कि भी इस डेट को 16 जून को उसने एक लैंड डिस्कवर किया था। Our captain sent at दर्जन of man with vessel for water. इनके जो कैप्टन थे, इट मीन्स इन्होंने जो ट्रेवल किया होगा बच्चों, ये वेसल यानी कि जहाज से ट्रेवल किया था। और इनके जो कैप्टन थे पानी के लिए इन लोगों को भेजा, लेके आओ पानी, ऐसा बोला होगा उनको। तो ये इनके जो कैप्टन थे, तो कैप्टन ने बोला कि जाओ पानी लेकर के आओ। If any if any could be found, अगर पानी मिल जाए तो पानी लेकर के आओ। यानी कि जो गुलीवर है बच्चों, जैसा कि आप ये पिक्चर में देख रहे हो, ये जहाज पे कहीं जा रहे होंगे भाई, ठीक है, और जाते जाते भाई रास्ते में इसे कोई जगह दिख गई होगी, तो इनके कैप्टन ने उसे बोला कि जाओ पानी लेकर के आओ मेरे लिए, ठीक है। तो ये लोग दर्जन मतलब अराउंड ट्वेल्व पीपल के अराउंड ये लोग क्या करने गए, पानी लेने के लिए गए। और उस बीच में ये स्टोरी हो जाती है। क्या है स्टोरी, चलो पढ़ते हैं। I went on to on to explore, और नहीं नहीं यहाँ पे नहीं, हम यहाँ पे है। When we when we came to land we saw no river, no spring, nor any habitants. अच्छा, जिस लैंड पे वो पहुंचे बच्चे, वहां पे कोई रिवर नहीं था, यानी कि जब वो पानी के थ्रू वॉवगेज करके पानी वाली जब जर्नी कर रहे थे, तो उनके कैप्टन ने बोला कि ठीक है भाई, हमें एक लैंड मिल गई है, जमीन मिल गई है, यहाँ पे पानी मिल सकता है, जाओ पानी लेकर के आओ। तो वो पहुंच गए, तो वहां पे कोई रिवर नहीं थी, no no river no spring. Spring यानी कि जो सीजन होता है बसंत का, यानी बसंत जैसा कुछ नहीं था। Nor any habitants, habitants means होता है बच्चों जो किसी भी प्लेस के रहने वाले लोग होते हैं, रेजिडेंट्स भी बोल सकते हो एक तरह से आप, ठीक है, यहाँ पे रहने वाले लोग, निवासी की बात की जा रही है, रहने वाले वहां कोई लोग भी नहीं थे। I went to on to explore, और फिर मैं ढूंढने निकल गया। किसे ढूंढने निकला? पानी को ढूंढने के लिए निकले। पानी कैसा? पीने वाला पानी, क्योंकि बच्चों जो समुद्र होता है, सी होता है, वो वाला पानी हम लोग पी नहीं सकते क्योंकि वो पीने लायक नहीं होता है। तो इसलिए ये लोग क्या करने गए, पानी को एक्सप्लोर करने गए। और हमारे जो कैरेक्टर इसके अंदर गुलीवर, वो भी एक्सप्लोर कर रहा है, पानी को ढूंढ रहा है। The country was barren and rocky. अगर हम इस कंट्री की बात करें, जिस प्लेस पर ये बच्चे पहुंचे थे, वो बिल्कुल बंजर, बैरन मीन्स बंजर, जहां पे कोई फूल पौधे कुछ देखने को नहीं मिल रहे थे, बंजर थी, रेगिस्तान टाइप का कुछ नहीं था। और रॉकी था, मतलब पत्थर था, रेगिस्तान टाइप का था, बंजर जमीन थी, वहां पे हमें पानी देखने को नहीं मिली। I turn back to join the crew. Crew का मतलब है जो जहाज, कि मैं उस जहाज में, जिस जहाज में लोग आए थे, मैं वापस जाने के लिए, मतलब ज्वाइन करने के लिए, मतलब अपने जो कैप्टन ने जिसे ऑर्डर किया कि जाओ पानी लेकर के आओ, वो पानी लेने गया था। और फिर वो वापस जब आ रहा था, ठीक है, वापस जब ज्वाइन कर रहा था, तब आगे बता रही है।
Only to see them getting into the boat and rowing for life to get to the sea. फिर जब वो गुलीवर है, जब वो वापस आ रहा था बच्चों, यानी कि जो वो पानी एक्सप्लोर करने गया था बच्चों, ठीक है, जब वो पानी एक्सप्लोर करने जाता है और पानी ले, जो लेने के लिए जब वो वापस आता है, ठीक है, उसके बारे में बता रहा है कि जब मैं उधर जा रहा था मैंने क्या देखा वहां पे, वहां पे मैंने रॉकी मतलब पत्थर वत्थर देखा मैंने, और जो लैंड था जिस लैंड पे ये लोग पहुंचे थे आ, उस लैंड के बारे में डिस्क्राइब कर रहा है। ये एक बंजर जमीन है, यानी कि यहाँ पे क्या कोई पेड़ पौधे वगैरह कुछ नहीं है, बहुत सूखा सूखा आप बोल सकते हो, जहां पे पानी वानी देखने को नहीं मिल रही है। फिर आगे बता रहे हैं आपको, Before I could reach them I observe a huge creature walking after them in the sea as fast as he could. अच्छा, फिर वो क्या देखता है कि जब वो वहां पे पहुंचता है तो वहां पे एक चीज ऑब्जर्व करता है, जो गुलीवर है वो कुछ ऑब्जर्व करता है। ऑब्जर्व करने का मतलब है कुछ देखता है, कुछ महसूस करता है। और क्या देखता है? अ ह्यूज क्रिएचर, यानी एक बहुत ह्यूज मतलब बिग इन साइज आप कह सकते हो कि एक बड़े साइज में बहुत ही बड़ा क्रिएचर, कोई जंतु देखता है, मतलब बहुत बड़ा इंसान कह लो या बहुत बड़ा जानवर कह लो या बहुत बड़ा कोई ह्यूमन बीइंग कह सकते हो या कोई भी जंतु, क्रिएचर मीन्स तो जंतु होता है यानी जानवर कह सकते हो आप। वो देखता है कि भाई इतना बड़ा कोई आ रहा है, जैसे दानव होते हैं ना, गैंट्स, यानी कि जानवर की तरह, दानव की तरह, राक्षस की तरह कोई इसकी तरफ आता है और बहुत तेज वॉक करके आता है, walking after them in a sea as fast as he could, और जितनी तेज वो आ सकता है उतनी तेज आता है। ये देखो, ये ये तो गुलीवर और उसके फ्रेंड है जो पानी ढूंढने आए थे, और उस बीच में ये बड़े साइज का जो मैं कह रहा हूं ना दानव क्रिएचर, जो दानव कह सकते हो, जंतु कह लो, जानवर कह लो, इसको समझ में नहीं आ रहा भाई इतना बड़ा इंसान कहां से हो सकता है। तो वो इनको देखता है कि इतना बड़ा आदमी, इतना बड़ा आदमी तो मैंने देखा ही नहीं, मतलब बहुत टॉल पीपल, बहुत बड़ा आदमी, एक तरह से राक्षस के जैसा, वो इसे देखता है। हम्म, अब देखते हैं क्या होता है। हम्म, तो ये कह रहा है कि भाई वो हमारी तरफ वॉक करके आ रहा था। The water, the water of the ocean reach only till his knee, और जो समुद्र जिसमें वो शिप चला के जा रहे थे, जो पानी ढूंढने आए थे, वो इतना पानी था हमारे लिए, हम लोगों की बात करें बच्चों, हम तो डूब जाएंगे, लेकिन जो क्रिएचर था यानी कि जो दानव कह लो, वो उसके सिर्फ ओनली घुटने तक, ओनली टच कहां तक कर रहा था, जो मतलब उसके घुटने तक ही उसे टच कर रहा था। यानी कि आप ये कह सकते हो कि समुद्र में वो डूबने वाला नहीं था भाई, जो क्रिएचर था वो साइज में इतना बड़ा था, जो पानी आ रहा था उसके घुटने तक आ रहा था, उसके नी तक। ये देखो, देखो हम लोग तो भाई डूब जाए इस पानी में, लेकिन ये जो क्रिएचर है जिसकी बात हम लोग कर रहे हैं, ये इस पानी कितने इसके घुटने तक आ रहा है। तो इट मीन्स ये है बच्चों कि इस पानी में ये डूबने वाला नहीं है, क्योंकि इसका साइज बड़ा है, इसकी हाइट बहुत ज्यादा है, तो ज्यादा हाइट की वजह से ये पानी के अंदर डूब नहीं सकता। ठीक है, चलो अभी आगे बढ़ते हैं।
Moreover, however the monster was unable to overtake the speedy boat. जिस बोट से वो लोग जा रहे थे बच्चों, उस बोट पर उसे वो जो मॉन्स्टर था, मॉन्स्टर का मीनिंग यहाँ एक तरह से कह लो राक्षस, मतलब इतने बड़े साइज का है उसे हम राक्षस ही बोलेंगे भाई। उसे जो राक्षस था वो राक्षस इन लोगों को नहीं पकड़ पाता है। क्यों? क्योंकि जो इनकी जो बोट होती है भाई बहुत स्पीड में होती है, यानी कि जो इनकी बोट है बच्चों, जिस बोट में लोग जा रहे थे उसकी स्पीड ज्यादा होने की वजह से ये लोग उसे जो मतलब राक्षस है यानी मॉन्स्टर है उसको पकड़ नहीं पाते हैं। I turn back quickly and climb up up a steep hill and field barley on the either side and corn rising up to the 40 feet. अच्छा, इन सब में क्या होता है, ये सब लोग तो चले जाते हैं भाई, लेकिन उनमें से एक पर्सन, यानी कि मैं बात कर रहा हूं गुलिवर की, गुलिवर उस शिप में नहीं जा पाता है। देखो जो शिप मैं अभी दिखा रहा हूं आपको ना, ये लोग जो इसमें जा रहे थे बच्चों, तो इसके फ्रेंड वगैरह तो सब लोग चले जाते हैं इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर बैठ के, लेकिन इसका इनमें से जो गुलिवर होता है वो इसको कैच नहीं कर पाता, यानी कि इस जो शिप है इसमें नहीं जा पाता। तो वो क्या करता है, कहीं छिपने की कोशिश करता है कि भाई ये जो इतने बड़ा राक्षस दिख रहा है ये उसे पकड़ ना ले, इससे बचने के लिए वो कहीं छिपने की कोशिश करता है। कैसे, चलो पढ़ते हैं, समझते हैं भाई क्या होता है आगे। हाँ, तो वो कह रहा है आई टर्न बैक क्विकली, मैं वापस पीछे मुड़ जाता हूं। I climb up to the steep hill with field of barley on the either side and the corn rising up to the 40 feet. Corn यानी जो भुट्टा वगैरह जो होता है ना, भुट्टा मक्के का जो एक तरह से आप फसल कह लो, तो उसके आसपास वो छिपता है। और इसका जो साइज बता रहा है वो भाई, वो जो एक तरह से जो पौधे लगे हुए हैं उसका जो साइज बता रहा है बच्चों, कॉर्न का साइज कितना है, 40 फीट लॉन्ग है। There was a fence to pass from the field to other. अच्छा, जो फील्ड था, फील्ड यानी जो खेत था बच्चों, उसमें क्या था कि रास्ते भी बने हुए थे ताकि कोई वहां से पास कर सके। यानी कि ये कहने का मतलब ये है, इस मॉन्स्टर से, इस राक्षस से, ठीक है, बचने के लिए गुलिवर क्या करता है, छिपने की कोशिश करता है कि मैं बच जाऊं, मुझे ये पकड़ ना सके। It was impossible for me to climb because every step was 6 feet high. अच्छा, जब ये रनिंग करता है गुलिवर, जब रनिंग करता है बचने के लिए इस राक्षस से, तो वो बच नहीं पाता है, इम्पॉसिबल है उसके लिए। इम्पॉसिबल इसलिए है क्योंकि भाई जो गुलिवर का जो साइज है बच्चों, उसके साइज से बड़ा, यानी जितनी हाइट गुलिवर की हाइट है बच्चों, उससे भी ज्यादा हाइट किसकी है, इस राक्षस की है, और वो उसको तो पकड़ ही लेगा। तो इस वजह से वो पकड़ न-, वो जो ब-, बचने की कोशिश कर रहा था, बचना बड़ा मुश्किल है उसके लिए। I was trying to find a gap in the hedge, और लेकिन फिर भी जो हमारा क्या नाम है गुलिवर है, वो बचने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए बहुत कोशिश करता है कि किसी गैप में छिप जाऊं मैं, मुझे ये ना पकड़ सके, तो बचने के लिए पूरी कोशिश करता है। When I discover one of the habitants, In the next field walking towards the fence. लेकिन उनमें से एक जो होता है वो क्या करता है, इसे पकड़ लेता है। पहले तो वो बचने की कोशिश कर रहा था और उस खेत में छिपने की, कहीं बच जाऊं कि मुझे ये राक्षस ना पकड़ पाए, लेकिन उनमें से एक जो होता है बच्चों वो उसे पकड़ लेता है। देखो ये पिक्चर देखोगे ज्यादा क्लियर होगा। तो देखो, तो उनमें से ये जो बड़ा साइज का दिख रहा है ना आपको, ये तो राक्षस, दूसरा राक्षस है वो, ठीक है, जो कि कोन यानी जो भुट्टा होता है ना, मक्का भुट्टा जो भी हम बोलते हैं बच्चों, इसके खेत में वो छिपने की कोशिश करता है। लेकिन उनमें से एक राक्षस, राक्षस इसलिए बोल रहा हूं मैं इसके अंदर मॉन्स्टर, क्योंकि इनका साइज बहुत बड़ा है बच्चों, हम लोगों के कंपैरिजन में। मान लो भाई ये आपका साइज है, तो आपके साइज से इतना बड़ा अगर राक्षस हो जाए, आदमी हो जाए, तो हम उसे राक्षस ही तो बोलेंगे। तो बहुत बड़ा इसका साइज था, उनमें से एक उसे पकड़ लेता है। तो इसलिए कह रहा है I was struck with utmost fear and astonishment. तो वो कह रहा है कि भी मैं इनमें से एक के हाथों पकड़ा जाता हूं, बहुत कोशिश करता हूं लेकिन वो मुझे पकड़ लेता है, ठीक है। और जब वो पकड़ता है भाई उसकी हालत तो खराब होता है, यानी कहने का मतलब ये वो फंस जाता है इसके हाथ में। I ran to hide myself, और पूरी कोशिश करता है कि मैं अपने आप को बचा लूं, छिपा लूं, लेकिन भाई वो तो पॉसिबल नहीं है। He, he called, he called in a voice much louder than a trumpet. अच्छा, ये जो राक्षस है, ठीक है, ये जो राक्षस है वो अपनी जो आवाज निकालता है उसकी आवाज बहुत तेज होती है, मतलब बहुत ज्यादा तेज, इतनी तेज जैसे कोई बाजा वाजा नहीं बजता कि बहुत शोर मचता है एकदम बहुत तेज, इतनी तेज उसकी आवाज है। भाई जब साइज बड़ा है बच्चों, साइज बड़ा है, ठीक है, इसका तो भाई साइज बड़ा है तो इसकी आवाज भी ज्यादा तेज निकलेगी। तो इसके हिसाब से यानी कि जो गुलीवर के हिसाब से तो भाई एक तरह से ढोल बज गया, एक तरह से आप कह सकते हो, जैसे कोई पीपनी सी बजा दी हो कान में आवाज इतनी ज्यादा तो ये चौंक जाता है। It, it, uh, sound like a thunder, thunder यानी कि जैसे बादल वादल गरजते हैं ना, बारिश होने वाली होती है, तो उस टाइप की इसकी आवाज लगी। Seven monster like him came towards the field, और इसके तरह जैसे ये मॉन्स्टर राक्षस है, इसकी तरह सेवन मॉन्स्टर इसके जैसे सात और राक्षस आते हैं, like him towards the field and ready to reap the corn. ये लोग क्या कर रहे थे, एक तरह से फार्मर हो गए मुझे लगता है बच्चों, ये क्या है, फार्मर है। और जब ये फार्मर है तो ये खेत में क्या करने आए, फसल काटने आए होंगे। इसकी तरह सेवन और, मतलब ये कह सकते हो कि बहुत सारे लोग मिलकर खेत में काम कर रहे होंगे। और इनका साइज इतना बड़ा है, साइज ज्यादा होने की वजह से स्टोरी में इसे राक्षस बताया जा रहा है, मॉन्स्टर बताया जा रहा है। They, they carried a reaping, reaping hook. अब इन्होंने क्या किया, रीपिंग हुक जिसे काटने वाटने के लिए, फसल काटने वगैरह के लिए जो इस्तेमाल होता है, वो अपने हाथ में कैरी कर, कर रखे थे इन्होंने। When one of the reaper, reaper यानी कि जो फसल काटने वाला होता है, one of the reaper approach where I lay hidden, I screamed as loud as could. अच्छा, उनमें से एक ने क्या किया भाई, इसे पकड़ने की कोशिश करी। तो जब ये क्या कर रहा था, उसे बचने की पूरी कोशिश कर रहा है कि मैं इनसे बच जाऊं, मुझे ना देख सके।
लेकिन भाई ऐसा नहीं हो पाया। The creature stop reaping and picked me up between his thumb. अच्छा, उनमें से एक, जैसे कि आप देख रहे हो कि बहुत सारे राक्षस थे, जैसे बोल रहा है सेवन से ज्यादा राक्षस एक तरह से क्रिएचर थे, उनमें से एक इसे देख लेता है और इसे पकड़ भी लेता है अपने अंगूठे और उंगलियों के बीच में। द क्रिएचर स्टॉप्ड रीपिंग, यानी कि जो क्रिएचर, यानी कि जो ये बड़ा सा दानव टाइप का आदमी है, ये उनमें से एक जो फसल काट रहा था, फसल काटना बंद कर देता है और इसे पकड़ लेता है। तो ये कह रहा है the creature stop reaping picked me up between the thumb and the forefinger. अच्छा, उसके बाद वो फसल काटना बंद कर देता है और मुझे अपने अंगूठों से और हाथों की जो उंगलियां होती है उससे मुझे पकड़ लेता है। And brought me close to his eyes sixty feet above the ground. अब ये बता रहा है कि ये जो फसल काटने वाला जो गैंट है, यानी कि राक्षस है, मॉन्स्टर है, ये मुझे अपने अंगूठे से और उंगलियों से यानी कि हाथ से पकड़ के मुझे इतना ऊपर उठा देता है, अराउंड सिक्सटी फीट अबव हाइट, यानी कि जो ग्राउंड है बच्चों, उस ग्राउंड से अगर हम बात करें तो उसे सिक्सटी फीट ऊपर यानी बहुत हाइट में उठा लेता है, क्योंकि इसके साइज के अकॉर्डिंग जो गुलीवर की साइज है उसके साइज के हिसाब से ये बहुत ज्यादा हाइट होती है। और ये उसे उठा करके अपने आईज के सामने, जैसे आप देख रहे हो ना, अपने आंखों के सामने से ले लेता है देखने के लिए भी कैसा आदमी है, कौन है ये, इसको देखने के लिए अपने आंखों के सामने उसे उठा लेता है वो। क्यों? देखने के लिए कि भाई इतना छोटा आदमी कहां से आ गया भाई, वो ये सोच रहा है। और जो गुलीवर है वो सोच रहा है इतना बड़ा आदमी ये कहां से आ गया भाई। तो दोनों के लिए एक सरप्राइजिंग चीज है, मतलब बिल्कुल अलग ही चीज है। तो इसके बारे में आपसे बताया जा रहा है। Next, he looked me at the curiosity and blew my hair aside to get better view of my face. अच्छा, ये जो मतलब एक तरह से फार्मर कह लो आप, जो बड़ा सा दानव फार्मर जैसा लग रहा है, खेत वेत में कुछ काम कर रहा था अपने, तो वो इसे उठा लेता है और क्यूरियोसिटी के साथ, कि भाई एक जिज्ञासा के साथ, ताकि ये जान सके भाई आखिर इतना छोटा आदमी कहां से आ गया हमारे यहाँ, ये सोच करके। और वो इसके जो हेयर होते हैं यानी बालों को साइड कर देता है ताकि उसके फेस को, ये कह रहे हैं ना, उसके फेस को अच्छे से देख सके। इसलिए बच्चों यहाँ सेंटेंस है, he looked at me with curiosity and blew my hair hair aside to get better view of my face. मतलब इसके चेहरे को देखने के लिए अच्छे से चेहरा देख सके, इसलिए इसके, इसके जो बाल वगैरह को साइड कर देता है देखने के लिए कि भाई ये कैसा चेहरा है इसका जानने के लिए। कौन? ये जो फार्मर है जिसे हम मॉन्स्टर भी बोल रहे हैं एक तरह से स्टोरी के अंदर। तो ये क्या करता है, उसके जो भी बाल वगैरह अड़ रहे होंगे भी चेहरे के पास, तो उसे साइड करता है। He called his friend and gentle place me on the ground. अच्छा, ये जो बड़ा सा दानव है यानी कि जो गैंट है आप कह सकते हो एक तरह से मॉन्स्टर है, वो क्या करता है अपने दोस्तों को बुलाता है। ही कॉल्ड हिज फ्रेंड्स, जो उसके दोस्त वगैरह है उनको बुलाता है, और gently place me on the ground. अब मुझे बिल्कुल जेंटली, बहुत आराम से प्यार से नीचे जमीन पे रख देता है, मतलब नुकसान नहीं पहुंचाता। क्या करता है, उसे उठा करके नीचे जमीन पे रख देता है। Me they all sat on ground to take, और उनमें से जितने लोग हैं सब लोग ग्राउंड पे बैठ जाते हैं भाई।
तो जितने भी लोग हैं बच्चों वो लोग क्या करते हैं, ग्राउंड पे बैठ जाते हैं to good look look at me, ताकि वो लोग आराम से इसको देख सके गुलीवर को। यानी कि वो लोग का साइज इतना बड़ा साइज है बच्चों कि वो छोटे से इस आदमी को समझ नहीं पाता अभी इतना छोटा सा आदमी कैसे हो सकता है। तो उसको ठीक से देखने के लिए सब लोग नीचे ग्राउंड में बैठ जाते हैं ताकि गुलीवर को, ठीक है, जो उनके एक तरह से लैंड में एक नया आदमी आ गया है उसको देख सके। I walk slowly backward and forward, और वो गुलीवर बता रहा है कि मैं तो भाई बहुत स्लोली कभी आगे की तरफ जाता कभी पीछे की तरफ जाता। Pulled off my hat, hat यानी कि टोपी जो होती है, फिर मैं क्या करता अपनी जो टोपी है उसको भी अलग कर दिया मैंने। And made a low bow towards the farmer, और उसके बाद जो जो फार्मर है यानी कि जो किसान है वो, जो किसान है वो झुक करके मुझे देख, जो मतलब जो किसान है वो झुक कर देखने लग रहा है मुझे कि भाई कि क्लियर व्यू हो सके, भाई इतना छोटा आदमी कैसे आ गया। तो वो क्या करता है इसकी टोपी को हटा देता है और हटाने के बाद उसे देखता है। I try to speak to them loudly in several language. अच्छा, गुलीवर के बारे में बोला जा रहा है कि गुलीवर क्या करता है, बहुत सारी लैंग्वेज जानता होगा, तो वो क्या करता है, वो ट्राई करता है बोलने की, स्पीक लाउड, बहुत तेज, क्योंकि भाई इतने बड़े साइज में फार्मर जो राक्षस मोन्स्टर दिख रहे हैं भाई उनकी, उनको तो इतने छोटे से इंसान की आवाज नहीं पहुंचेगी, इसलिए गुलीवर क्या करता है बहुत लाउड तेज आवाज में चिल्लाता है, एक तरह से आप बोल सकते हो। I try to speak loud to them loudly in several language, several language यानी कि अलग अलग लैंग्वेज में, ये सोच के कि भाई अगर English को English नहीं आती हिंदी आती होगी, हिंदी नहीं आती पंजाबी आती होगी, कोई और भी जो लैंग्वेज जो गुलीवर जानता था उसने जितनी भी लैंग्वेज उसको आती होगी उसने हर लैंग्वेज से चिल्ला चिल्ला के बताया कि भाई मैं कौन हूं, उससे बातचीत करने की कोशिश करी। Each time I did so the farmer who picked me up held his eye ears ear very closer to me. अच्छा, जब भी वो कुछ बोलता यानी कि गुलीवर जब भी कुछ बोलता तो जो फार्मर था जिसने उसे उठाया हुआ था वो क्या करता कि उसे उसे अपने कानों के पास उठा के अपने कानों के पास लगा लेता ताकि भी सुन सके, समझ सके कि ये मुझे क्या बताना चाह रहा है। Who picked me held his ear close very closer to me in the van, यानी कि जो एक फार्मर है बच्चों जो इसका साइज बहुत ज्यादा बड़ा है वो क्या करता है इसकी आवाज आवाज को समझ सके वो क्या बताना चाह रहा है, ठीक है, उसको अपने कानों के पास लेके आता है ताकि उसकी बात समझ पाए कि गुलीवर क्या बोलना चाह रहा है। But it but it when, लेकिन ये सब बेकार हो जाता है। बेकार इसलिए हो जाता है क्योंकि उसको उसकी लैंग्वेज समझ में नहीं आती है, क्योंकि गुलीवर हो सकता है कुछ और लैंग्वेज बोलता हो और जो ये जो फार्मर है मतलब एक तरह से मॉन्स्टर जो बड़ा सा राक्षस जैसा फार्मर है ये उसकी बात नहीं समझ पा रहा है। क्यों नहीं समझ पा रहा है? कि हो सकता है बच्चों दोनों की लैंग्वेज अलग हो और गुलीवर का साइज बहुत छोटा हो, ये चिल्ला चिल्ला के भी बता पा रहा है, बट जो फार्मर है जिसका साइज बहुत बड़ा है, ठीक है, वो इसकी बात समझ ही नहीं पा रहा है। The farmer took me To his house and place me at some distance on the dining table. अच्छा, अब ये जो फार्मर है बच्चों, जिसने उसे उठाया था गुलीवर को, वो क्या करता है, उसे उठा करके अपने घर ले जाता है। The farmer took me to his house, यानी कि वो उसे अपने घर ले जाता है, and place me at some distance on the dining table, और उसे डाइनिंग टेबल यानी कि जिसपे खाना खाते हैं बच्चों, उस टेबल पे रख देता है। देखो कुछ इस तरह से। अभी मैं एक पिक्चर दिखाता हूँ। देखो जैसे ये टेबल है ना जहां हम लोग खाना वाना खाते हैं बच्चों, इस तरह का एक टेबल है बच्चों, इस टेबल पे उसे रख देता है। यानी कि जो फार्मर है वो उसे अपने घर ले जाता है और अपने घर ले जाकर जो डाइनिंग टेबल होता है, डाइनिंग टेबल में एक साथ उसे रख देता है। मतलब हो सकता है कि वह उसे खाना खिलाए, ठीक है। जैसे आप ये देख पा रहे हो, ये जो फार्मर है बच्चों, ये उसकी वाइफ है और ये उसका बच्चा है। ओ, लगता है उसका बच्चा उसे खाने वाला है क्या, कुछ ऐसा ही लग रहा है ना स्टोरी के अंदर। हम्म, पढ़ते हैं वहीं पर फिर पता लगेगा एक्चुअल में हुआ क्या था कि क्या उसका बच्चा यानी जो फार्मर का बच्चा है उसका साइज भी तो बड़ा है ना, गुलीवर तो बहुत छोटा सा लग रहा है, जो सोल्जर गुलीवर है बच्चों, इस बच्चे के सामने भी कितना छोटा सा लग रहा है, और ऐसा लग रहा है ये जो बच्चा है इस गुलीवर को खा ही लेगा भाई, कुछ ऐसा लग रहा है मुझे। चलो पढ़ते हैं और जानते हैं आगे क्या होता है। तो, अ, जो फार्मर है वो क्या करता है, अपने घर ले जाता है उसे, और अपने घर ले जाके जो डाइनिंग टेबल होता है बच्चों, डाइनिंग टेबल के पास उसे रख देता है, which was thirty feet high from the floor. अच्छा, जो डाइनिंग टेबल है बच्चों उसकी हाइट के बारे में बता रहा है गुलीवर कि ये जो टेबल है dining table which was thirty feet, यानी कि थर्टी फीट अबव है ग्राउंड से। जो फ्लोर है बच्चों, ग्राउंड है एक तरह से कह सकते हो, फ्लोर है, उस फ्लोर से जो टेबल की हाइट है वो थर्टी फीट है। अब देखो हम लोगों को तो बहुत ज्यादा लगेगी क्योंकि हमारी साइज कम है, लेकिन ये जो मॉन्स्टर है, ये जो राक्षस है, दैत्य कह लो, हाँ, इनका साइज बहुत ज्यादा है, इनकी हाइट बहुत बड़ी है, तो इनके हिसाब से तो ये टेबल ठीक ठाक है। लेकिन बच्चों क्योंकि हम लोगों का इस राक्षस के कंपैरिजन, इस जो फार्मर आपको दिख रहे हैं इसके कंपैरिजन में गुलीवर का साइज कम है, इस वजह से गुलीवर को ये जो टेबल का साइज है बच्चों बहुत ज्यादा लग रहा है। और इसे ये भी लग रहा है कि ये टेबल कितना ऊंचा है, कितना ऊंचा है, thirty feet above the floor, floor से कितना हाई है ये, थर्टी फीट ज्यादा है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। Dinner was brought for, for the farmer, farmer in the, in the dish which was ten feet in diameter. अच्छा, जो डिनर है यानी कि जो खाना है फार्मर के लिए खाना लाया जाता है, और ये जो खाना है, खाने के अंदर जो भी मटेरियल आता है, मतलब डिनर करने सब लोग बैठते हैं घर में, तो जो डिनर करने बच्चों बैठे हैं तो डिनर में जो भी चीज आती है उसके बारे में बोला जा रहा है वो टेन फीट इन डायमीटर, यानी कि जो चीज खाने में लेके आई गई है, मतलब जो भी खाने का सामान ले आया गया है उसके बारे में बोला जा रहा है कि वो सर्कुलर शेप में होगा, ठीक है। जैसे सर्कल होता है ना बच्चों, सर्कल, सर्कल के अंदर डायमीटर होता है, तो डायमीटर के अकॉर्डिंग बता रहे हैं वो टेन फीट डायमीटर का, यानी कि कितना बड़ा खाना उसके लिए आया है। The farmer's wife crumbed some bread And place it before me. अच्छा, जो फार्मर की जो वाइफ है उसने क्या किया, जो ब्रेड होता है बच्चों, ब्रेड को तोड़ दिया एक तरह से, टुकड़ों में कर दिया और तोड़ने के बाद मेरे सामने रख दिया। किस लिए? खाने के लिए भाई। हो सकता है ये जो हम जिसे मॉन्स्टर मॉन्स्टर राक्षस बोल रहे हैं, जो फार्मर और उसकी जो फैमिली है वो अच्छी लग रही है मेरे को। अच्छी कैसे लग रही है? क्योंकि इन्होंने उसको खाया नहीं, बल्कि इसको अपने घर ले गया फार्मर, और ले जाने के बाद क्या किया कि भाई इसको टेबल पे बैठा दिया और टेबल पे, और इसकी वाइफ ने ब्रेड को टुकड़े टुकड़े करके इसके सामने रख दिया। In the middle of the dinner I heard a noise behind me. अच्छा, जब वो डिनर कर रहा था, कौन डिनर, मतलब ये जो फार्मर है और फार्मर की वाइफ भी डिनर कर रही थी, उस बीच में जब गुलिवर भी डिनर करने लग गया तो गुलिवर को इन्होंने ब्रेड दिया था खाने के लिए। तो जब वो खाना खा रहा था उस बीच में क्या होता है कि जो गुलिवर है किसी चीज की आवाज सुनता है, तो इसलिए बोल रहा है in the middle of the dinner, यानी कि खाना खाते खाते I heard a noise behind me, कि मेरे पीछे से एक आवाज आती है। भाई किसी चीज की आवाज आ रही होगी। अब ये देखते हैं भाई ये आवाज किस चीज की भाई, जिसके बारे में गुलिवर हम लोगों को बता रहा है। It was the it was the purring of a cat that was ten times bigger than ox. Purring means होता है बच्चों गुरगुराना एक तरह से, जैसे जैसे आपने डॉगी को या बिल्ली को, मतलब छोटे जानवरों का लड़, जब उनकी लड़ाई होती है तो एक दूसरे करते हैं, ऐसी आवाज निकालते हैं, गुर्राते हैं एक दूसरे के ऊपर कि भाई मैं तुम्हारे पे अटैक कर दूंगा, मैं तुझे खा जाऊंगा वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसी आवाज निकालते हैं ना, डॉगी कुत्ता भी निकालता है, बिल्ली भी निकालती है। उसी तरह से जो बिल्ली है वो उसको देख करके, गुलिवर को देख करके पूरिंग करने लग जाती है, यानी कि गुर्राने लग जाती है, उसे खाने वाली हो जैसे, इस टाइप की वो आवाज निकालती है। It was the purring of a cat that was ten times bigger than a ox, यानी कि जो ये बिल्ली है, इस बिल्ली के बारे में बताया जा रहा है, इसका साइज टेन टाइम्स यानी टेन टाइम्स लार्जर है as compare to ox. Ox मतलब होता है बच्चों बैल, यानी कि जो बैल हमारे आसपास होता है बच्चों, गाय बैल आपने सुना होगा, ठीक है, तो बैल जो जितना बैल का साइज होता है, बैल के साइज से भी टेन टाइम्स बिगर है कैट का साइज। अरे कैट रुको दिखाता हूं भी कैट, ये गुलिवर इस कैट की बात कर रहा है बच्चों, जो गुलिवर ना इस कैट की, जो कैट का जो साइज है वो ऑक्स यानी बैल के साइज से भी टेन टाइम्स बड़ा है। यानी कि आप ये बोल सकते हो कि यानी गुलिवर का साइज इतना कम है और इस कैट का साइज बहुत ज्यादा बड़ा है। और इसकी जो वाइफ थी, फार्मर की जो वाइफ, उसने उसके लिए ये देखो खाने के लिए ब्रेड के टुकड़े करके दे दिए थे ताकि गुलिवर कुछ खाना खा सके। और इस बीच में ये बिल्ली गुरगुराने लग जाती है, ऐसा जैसे वो बिल्ली उस गुलिवर को खा जाएगी, ऐसा लग रहा है। The farmer's wife was stroking him, और जो फार्मर की जो वाइफ होती है वो उसको स्ट्रोक करती है, उसको मतलब एक तरह से बचाने की कोशिश करती है कि भाई नहीं नहीं, मतलब एक तरह से स्ट्रोक करते हैं दूसरे उसको मार थपथपाती है एक तरह से, या बोल सकते हो। The farmer's wife was stroking him Then enter the farmer's one year old in the arms of lady. अच्छा, इस बीच में क्या होता है, जो फार्मर है उसकी वाइफ अपने वन ईयर ओल्ड यानी कि एक साल के बच्चे को लेके आती है। On the seeing him the child grabbed me, और जो बच्चा होता है जो कि एक साल का बच्चा है, फार्मर का जो बच्चा है, वो क्या करता है, मुझे देखते ही मुझे ग्रैब कर लेता है, मुझे उठा लेता है from the table and put my head into the mouth. और जो इसका जो सर होता है एक तरह से कह सकते हो उसे अपने मुंह में लेने लग जाता है। देखो कुछ इस तरह से, यानी कि ये जो, अ, लेडी है, यानी कि जो फार्मर की वाइफ है, ये क्या करती है, अपने एक साल के बच्चे को लेके आती है और उसका बच्चा जब इसको देखता है, गुलिवर को देखता है, तो उसे उठा करके मतलब अपने हाथों से पकड़ लेता है और उसे लगता है ये खाने पीने की कोई चीज है, क्योंकि ये तो बेबी है, बच्चा ही है, साइज में बड़ा है लेकिन है तो बच्चा है, इसे लगता है कि ये कुछ खाने का चीज है, तो उठा के इसको अपने मुंह में डालना स्टार्ट कर देता है गुलिवर को। अब सोचो भाई गुलिवर की क्या हालत होगी जब कोई उसे इस तरह से खाने लग जाए। तो जो, जो क्या नाम है, जो इसकी वाइफ है भाई वो तो बच्चे को लेके आती है, लेकिन बच्चा क्या समझ लेता है भाई ये कुछ खाने पीने की चीज है और उसे अपने मुंह में डालना स्टार्ट कर देता है। अब देखते हैं क्या होता है। On the seeing, seeing, seeing me the child grabbed me from the table and put my head into his mouth. I shouted so loudly. अच्छा, अब जो गुलिवर है वो बचने के लिए क्या करता है, शाउट करता है, चिल्लाता है बहुत तेज। I shouted so loudly that the baby dropped me. अच्छा भाई, ये जो बेबी है, जो बच्चा है एक साल का, वो उसको डर, गिरा देता है, मतलब छोड़ देता है अपने हाथ से। पहले वो सोचता होगा कि भाई ये तो कोई खाने पीने की चीज है, ये कोई मतलब खाने की चीज है, तो वो उसको मुंह में लगने लग जाता है। तो जो गुलिवर है वो अपने आप को बचाने के लिए क्या करता है, बहुत तेज चिल्लाता है। तो इसलिए बोल रहा है वो आई शाउटेड सो लाउडली, मैंने बहुत तेज चिल्लाया, that the baby dropped me. और इस चक्कर में मतलब बेबी भी डर गया होगा और डर के मारे उसने क्या किया, मुझे ड्रॉप कर दिया, मुझे गिरा दिया। I, I would have broken my neck if the mother had not held her, uh, upon under me. अच्छा, फिर आगे बता रहा है कि मेरा जो गर्दन है, नेक है, वो टूट ही जाता भाई, ठीक है। अगर ये जो लेडी है, कौन सी लेडी, ये जो उसकी मदर है, मतलब जो बच्चे की मम्मी है, फार्मर की वाइफ है, अगर मुझे वो नहीं पकड़ती, मुझे नहीं संभालती, तो भाई मैं तो मरा पड़ा था एक तरह से, मेरी जो गर्दन है वो टूट ही जाती। Later she put me on her own bed and covered me with a clean white handkerchief. अच्छा, फिर आगे बता रहा है कि भाई इसके बाद, यानी कि पहले तो उसने उसको बचाया होगा, क्योंकि उसका जो बच्चा है वो तो उसको खाने ही वाला एक तरह से समझ लो। जब उसका बच्चा उसे खा रहा था तो पहले तो उसने उसको बचाया, फिर बाद में क्या करती है वो लेडी, जब उसका जो बेड है उसने अपने बेड पे उसको सुला देती है, ठीक है। तो इस तरह से आप कह सकते हो later she put me on her bed, वो अपने बेड में उसे मतलब लिटा देती है, रख देती है और उसे कवर कर देती है बिल्कुल साफ सुथरे व्हाइट रुमाल के साथ। देखो ये देखो, ये पिक्चर देखोगे ज्यादा क्लियर होगा आपको। तो इस पिक्चर में जैसे आपको दिख रहा है ना, वो क्या करती है, इस गुलिवर को भी लिटा देती है, एक तरह से सुला देती है, और किसके ऊपर, इसका जो व्हाइट रुमाल है, बिल्कुल साफ सुथरा व्हाइट रुमाल जो होता है, उसे क्लीन व्हाइट हैंकरचीफ यानी कि रुमाल से उसे ढक देती है।
I slept dreaming of my house, my home, my wife and my children. अच्छा, जब ये सो जाता है गुलिवर तो वो अपने बच्चों के बारे में, अपने वाइफ के बारे में और अपने घर के बारे में सपना देखता है। ठीक है, किसके बारे में? अपने घर के बारे में कि भी मैं अपने घर में ऐसा था, मेरी बीवी थी, मेरे बच्चे थे, वगैरह वगैरह वगैरह, इस तरह के वो सपने देखता है। तो बच्चों ये थी एक स्टोरी गुलिवर की, गुलिवर की ट्रेवल की, कि गुलिवर कहीं जाता है ट्रेवल करने और पानी लेने के लिए वो अपने शिप यानी कि जहाज से उतरता है। पानी वानी तो मिलता नहीं उसे, लेकिन वही कोई राक्षस मिल जाता है उसे और उससे बचने के चक्कर में चक्कर में खेत में जाके छिप जाता है वो। और उसके बाद ये फार्मर उसे पकड़ लेता है, फिर फार्मर अपने घर लाता है, फिर तो भाई आपको मालूम ही है, फिर वो बच्चा उसको खाने की कोशिश करता है, बट उसकी वाइफ अच्छी होती है, वो उसको बचा लेती है, खाने नहीं देती और उसे यहाँ रख लेती है। तो बच्चों ये थी स्टोरी आपके इस बुक के अंदर, ये स्टोरी थी। कैसी लगी आपकी स्टोरी कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। अगर आपने पहली बार चैनल पर इस वीडियो को देखा है तो चैनल सब्सक्राइब कर लो FrienDS@PREPARATION, ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। अच्छा, अब जाते जाते हम ऐसा करते हैं, इस स्टोरी के अंदर हमने जो न्यू वर्ड जो हमारे सामने आए बच्चों, उनकी मीनिंग समझ लेते हैं कि भी क्या क्या वर्ड आया था। तो जो फर्स्ट वर्ड है आपके पास ब्लोइंग। ब्लोइंग मीन्स होता है कि भाई बहुत तेज चिल्लाते हैं ना हम लोग, अपनी वॉइस निकालते हैं बहुत तेज, तो उसके बारे में बोला जा रहा है वेरी लाउड नॉइज। इनहेबिटेंट्स में होता है कि कोई कहीं का रहने वाला, निवासी कह सकते हो, ऑक्यूपेंट बोल सकते हो, रेजिडेंट भी बोल सकते हो आप एक तरह से, जहां कोई रहता है। अच्छा, बैरन मीन्स होता है a place where no vegetable, यानी कि जहां पे पेड़ पौधे नहीं हो, हरी हरा भरा नहीं हो। कहने का मतलब कह सकते हो एक रेगिस्तान टाइप का, जहां पे भी सूखा पड़ा हो एक तरह से, पानी वानी कुछ नहीं है, पेड़ पौधे कुछ नहीं हो, इस तरह के लैंड को बोलते हैं बैरन, बैरन। फिर नेक्स्ट वर्ड है आपके पास एस्टोनिशमेंट। एस्टोनिश मीन्स होता है कि, कि चौंक जाना, एक तरह से सरप्राइज होना। क्रम्बल्ड मीन्स होता है टुकड़े में तोड़ लेना, यानी कि तोड़ना, ब्रेक करना। तो उसकी मीनिंग यहाँ पे क्या दे रखा है आपको, ब्रोकन इनटू द पीसेस, यानी कि छोटे छोटे टुकड़े में डिवाइड कर देना। ग्रैप मीन्स होता है बच्चों पकड़ना, पिक सडनली, यानी कि कोई आपको एकदम अचानक उठा ले तो उसको आप बोल सकते हो ग्रैप। ग्रैप मीन्स क्या होता है, उठाना एक तरह से। तो ये कुछ वर्ड है, इसके अलावा बाकी भी वर्ड जो बीच बीच में आए थे मैंने उनको हाईलाइट किया था और बीच बीच में मैंने आपको सबकी मीनिंग भी बताई थी, ठीक है। तो न्यू वर्ड भी आपको पता लग गया, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, क्वेश्चन आंसर मैं करवाऊंगा इसका, जब सेकंड पार्ट लेके आऊंगा बच्चों, उस सेकंड पार्ट में मैं इस चैप्टर का, इस स्टोरी का क्वेश्चन आंसर आपको करवाऊंगा, ठीक है। चलो अभी के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, जो स्क्रीन पे आपकी कुछ कुछ वीडियो आ रही है आपकी क्लास फिफ्थ की, वो आप देख सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में मैंने आपकी क्लास फिफ्थ की प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, जिसे आप टच करके क्लास फिफ्थ के सारे सब्जेक्ट की वीडियो देख सकते हो बच्चों, ठीक है। अभी के लिए बाय।